आईटीआई के सीबीटी एग्ज़ाम जो आपके चल रहे हैं उसमें एक बहुत बड़ी जो प्रॉब्लम अभी देखने में आई है, या बहुत बड़ी प्रॉब्लम दो दिन से कैंडिडेट्स के स्टूडेंट्स के भी मैसेज आ रहे हैं कि क्या हो रहा है कि उसमें जो आपके सेकेंड ईयर के क्वेश्चन हैं वो फर्स्ट ईयर के पेपर में पूछे जा रहे हैं। परसों एक बच्चे ने कहा कि सर डीजल मैकेनिक का पेपर था W C S and employability skill का, उसमें सारे क्वेश्चन सेकेंड ईयर के पूछे गए जो कि फिटर के स्टूडेंट्स के साथ पूछे गए थे। तो उस टाइम मुझे लगा शायद ऐसा हो सकता है किसी एक सिस्टम में किसी एक स्टूडेंट के साथ हो गया होगा किसी सेंटर पे, बट आज हमारे यहाँ भी बच्चों के पेपर थे, वेल्डर और प्लम्बर ट्रेड के जो बच्चों के पेपर थे उनके भी किसके पेपर थे, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के और वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस के जो पेपर थे उसमें भी क्या हुआ, जो सेकेंड ईयर का सिलेबस था फर्स्ट ईयर के पूरे सिलेबस से कहीं से भी क्वेश्चन नहीं आया। सेकेंड ईयर का सिलेबस जो कि आपका फ्रिक्शन हो गया, सर्कल का चैप्टर हो गया, ठीक, सेक्शन के चैप्टर्स हो गए, उनसे क्वेश्चंस पूछे गए। साथ ही साथ एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में भी जो आपका लास्ट वाले चैप्टर्स हैं सेकेंड ईयर के सिलेबस में, लाइक जो इंटरव्यूज़ के ऊपर हैं, साथ ही लीडरशिप के ऊपर हैं, ठीक है, आपके रोल मॉडल्स के ऊपर हैं, उनमें से काफ़ी क्वेश्चंस पूछे गए वहाँ पे, ठीक, कम्युनिकेशन से और सबसे, जो कि थोड़ा सा गलत लगा। जो फर्स्ट ईयर का भारत स्किल का या निमी का आपका क्वेश्चन बैंक है उससे क्वेश्चन नहीं पूछे गए। तो अगर आपका भी वन ईयर ट्रेड है, ठीक है, one year trade in the sense आपका अगर वेल्डर, प्लम्बर, कोपा, ठीक है, इस तरह का कोई भी ट्रेड है, प्लीज़ आप लोग भी क्या कीजिए, फर्स्ट ईयर के साथ साथ सेकेंड ईयर का भी पढ़ लीजिए, क्योंकि सोलह से आपका पेपर है, कहीं ऐसा ना हो, मैं ये नहीं कहता कि आपके आपके में भी ऐसा होगा, क्या पता तब तक ये प्रॉब्लम रेक्टिफाई कर ली जाए, लेकिन अगर ये प्रॉब्लम रहती है, जो कि एक डीजीटी का I think DGT तक बात पहुंची है कि नहीं पहुंची ये भी हम नहीं कह सकते, क्योंकि कुछ जगहों पे बच्चों ने क्या किया, सेंटर पे थोड़ा सा बात की और वहाँ से एप्लीकेशन एक डीजीटी को फॉरवर्ड करवाया। बहुत जगहों पे क्या हुआ कि आप लोग आईटीआई कर भले रहे हैं, आप लोग पढ़ते तो हैं नहीं, आपको पता ही नहीं चला। बहुत सारे बच्चों को इवन सेंटर पे बच्चों ने चूँ से पूँ तक नहीं किया कि ये फर्स्ट ईयर के क्वेश्चन है या सेकेंड ईयर के हैं, या तो उनको पता ही नहीं था ये सेकेंड ईयर का है या फर्स्ट ईयर का है, क्योंकि उन्होंने पढ़ा ही नहीं साल भर। तो ये चीज़ें भी हुई हैं। तो आप लोग प्लीज़ सेकेंड ईयर का जो सिलेबस है वो भी पढ़िए, और जो फर्स्ट ईयर का आपका आपने तो पढ़ा ही होगा, अगर नहीं पढ़ा तो वो भी देख लीजिए। हम आपको दिखा देते हैं, चैनल पे एक playlist है जिसमें सेकेंड ईयर के एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस हमने सारे क्वेश्चंस लगभग सॉल्व करवाए हैं। आप सर्च करेंगे Tech Study ITI YouTube पर तो आपको एक ही चैनल देखने को मिलेगा। इसमें आप आइए playlist में, और playlist में आप देखेंगे तो आपको मिल जाएगा यहाँ पे एम्प्लॉयबिलिटी स्किल सेकेंड ईयर का पूरा पूरा playlist, ठीक है। ये workshop calculation and science second year है, ठीक है, इसमें हम मॉड्यूल वाइज सारे क्वेश्चन सॉल्व करवा रहे हैं आपके। Workshop calculation and science first year का भी है, साथ ही एम्प्लॉयबिलिटी स्किल फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर दोनों का playlist है। तो आप यहाँ पे चाहेंगे तो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के हमने सारे पार्ट पार्ट ग्यारह तक आपके करवा दिए हैं, पूरे चार सौ अट्ठारह जो भारत स्किल के क्वेश्चन थे वो हमने यहाँ पे सॉल्व करवा दिया है। साथ ही साथ फर्स्ट ईयर की भी playlist है, वो भी आप देख सकते हैं। ये आ, इससे क्या होगा कि आपका अगर सेकेंड ईयर के भी कुछ क्वेश्चंस आप में आ जाते हैं, सिलेबस से बाहर के आ जाते हैं, तो आपको ये नहीं होगा कि सिलेबस से बाहर के हैं और आपका एग्ज़ाम ख़राब हो जाएगा, क्योंकि हमें ये चांस नहीं लग रहा है कि दोबारा ऐसा आ, होगा कि एग्ज़ाम दोबारा कराए जाएँ इनको कैंसिल करके, क्योंकि ऑलरेडी एग्ज़ाम बहुत लेट हुआ है और कुछ बच्चों के पेपर तो अच्छे जा रहे हैं क्योंकि वो थोड़ा सा पढ़ के अच्छे से गए हैं, और कुछ के पेपर फिर ख़राब हो जा रहे हैं पूरी तरह से। तो आप लोग भी क्या कीजिए, अगर वन ईयर ट्रेड से आप बिलोंग करते हैं, आप टू ईयर से हैं तो नो डाउट आपका तो ठीक है, आप सेकेंड ईयर का पढ़िए, बट अगर आप वन ईयर के ट्रेड से हैं तो प्लीज़ आप लोग सेकेंड ईयर का भी एम्प्लॉयबिलिटी स्किल बहुत टफ नहीं है सिलेबस, कुछ कुछ फर्स्ट ईयर से मिलता जुलता है, आप लोग ज़रूर उसको भी पढ़ के जाइए। हम आपको प्रूफ के तौर पे दिखा देते हैं कुछ बच्चों के कमेंट जो आए हैं आपके यहाँ। यहाँ पर देखेंगे अनीस शर्मा जी ने कमेंट किया था, सर आज हरियाणा में डब्ल्यू सी एस और ई एस के फर्स्ट ईयर के एग्जाम में सेकेंड ईयर के क्वेश्चंस आए थे। तो फर्स्ट ईयर के तो बच्चे प्रमोट हुए हैं, फर्स्ट ईयर से इनका मतलब है जो वन ईयर ट्रेड थे, जैसे डीजल मैकेनिक हो गया, वेल्डर हो गया, प्लम्बर हो गया, उसमें क्या हो रहा है सेकेंड ईयर के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। बगल ही बच्चा फिटर का बैठ के पेपर दे रहा है, जो क्वेश्चन उसका आ रहा है वही फर्स्ट ईयर के बच्चों के पेपर आ रहे हैं। तो ऐसा आपके साथ भी हो सकता है नेक्स्ट फेज में जो एग्जाम होने वाला है। तो प्लीज़ आप लोग इसका ध्यान रखिए और थोड़ी सी अपनी तैयारी एक्स्ट्रा कर लीजिए। ज़्यादा बर्डन आप पे नहीं पड़ेगा, ऑलरेडी हमने आपके लिए मेहनत कर दी है। उन पार्ट्स को आप देख लीजिए और तैयारी कर लीजिए अच्छे से, जिसके जिससे कि आपका भी एग्जाम क्या हो, काफ़ी अच्छा हो जाए। बस यही एक अपडेट आपको देनी थी और इसके रिगार्डिंग हम ट्वीट भी करने वाले हैं डीजीटी को, आप लोग वहाँ भी सपोर्ट कीजिएगा कि ये चीज़ को सही किया जाए, फर्स्ट ईयर या वन ईयर ट्रेड के बच्चों को सेकेंड ईयर के सिलेबस से पेपर ना कराया जाए, क्योंकि पढ़ा तो उन्होंने फर्स्ट ईयर का है, वो सेकेंड ईयर का पेपर कैसे देंगे। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए और अगर ये हो रही थी बहुत ही गलत है, इसको सही होना चाहिए। ये कुछ एक अपडेट देनी थी आपको। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको ऐसी अपडेट, ऐसी जो भी जानकारी है, पढ़ाई की वीडियोज़, अप्रेंटिसशिप की वीडियोज़, जॉब की वीडियोज़, सब कुछ हम इस पर देते रहेंगे। साथ ही साथ आपके थर्टी फर्स्ट जनवरी तक के एग्जाम के एडमिट कार्ड आ गए हैं, तो आप लोग जिनका भी एग्जाम है डाउनलोड कर लीजिए और अपनी पढ़ाई जारी रखिए। अगर एग्जाम बंद हो जाते हैं तो आप लोग पढ़ाई भी बंद कर देते हैं, ये चीज़ मत करिए, क्योंकि चैनल पे व्यूज़ से हमें पता चल जाता है कि बच्चे पढ़ना बंद कर चुके हैं। ठीक, तो ऐसा मत करिए, पढ़ते रहिए, पढ़ाई ही आपके काम आने वाली आने वाले टाइम में। Thank you very much.